गुड मॉर्णिंग दोस्तों मैं हूँ बिक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल जी के की दुनिया और इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ परमुख खेल एवं उनके बिजेता से सम्बंदित कुछ महतुपोर्ण क्यूस्चन जो की ओल एक्जाम्स के यह बहुत ही इंपोर्टेंट है तो दोस्तों इस वीडियो में आके बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकोन को दबा दीजिए ताकि मैं हर रोज आपके और फ्रेडर जो कि सुट्यालेंड से हैं और महिला विजिता में सेरेना बिलियंसन जो की अमेरिका की है तो इसी के साथ चलते हैं दूसरी नंबर किश्ण की और का जाए फ्रेंच ओपें 2017 के विजिता तो 2017 के पूर्स बिजिता राफेल नडाल जो कि अस्पें से हैं और है घपेंसे लेना और जर्टोफेको जो कि लट्बिया से है इसी के साथ चलते है थी नंबर किश्ण की और कार रहे है विलीम डणदन दळांडन ओपें 2017 के विजिता तो चैनले के विजिता पूर्स के में हैं डोजर प्रेडर जो कि स्विञे फ्रेड और हैं और महिला में 2017 के भी जिटा तो पुरूस में राफेल नडाल जो कि अस्पेंट से हैं और महिला में अस्टिफवांस जिह तो अस्टिफवांस जो की अमेरिका की है इसे के साथ चलते हैं पाच नेम्बर क्यूशन की ऊगर कहा जा रहा है अस्टेलियन ऑपें 2018 पोगी जता तो जताती हैं इसपैंक से हैं और प्रेंच ऐसं फ्रेंच 2 और आठार तो क्या सद्व मुझा की चलते हैं 6 नंबर क्रिषिंग कि ओपन Winter 2018 जहां तो फ्रेंच ओपन 2018 तो इसके पुरुस विजयता रेफल नडाल हैं जो कि एस्पेंसे हैं और महिला विजयता सीमोना हाल पे जो की रुमानिया की है इसे के साथ चलते हैं साथ नमर क्योशन क्यों जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट है और हर प्रकार के एक्जाम में बार जो क्या र्यांड नवाक जो को बीक नोकी जोकी सर्विया कंपने और महिला में अन्जली के कार बेर जोकी मिते जिक साथ की हैं जोकि घर्मेबैबघ और जागवान्व उचानफ यह की सर विया क्यों Informationule कि नायमी उसाका है जो कि जापान की है इसके साथ चलते हैं नौन नंबर किश्टन की ओर का जराभ बीजए हजारे ट्रफी 2017 कि इस ने जीता जिस्ट तो बिजय हजारे किसने जीता जिहांस तो रंजी ट्रोफी 2018 किसने जीता तो सही अंसर दोस्तों विजेता थे विजेता कौन थे तो विजेता और उप विजेता जो थे वो दिल्ली थे इसे साथ चलते हैं 11 नंबर क्योशन में यह भी बहुत इंपोर्टेंट क्योशन है दोस्तों काजरा अंडर और नाइंटीन विजेता हो जाएगा हमारा भारत और विजेता हमारा भारत है हर्क Сक तो जिए तो ब्लाइंड क्रिकेट बिस्वक अठारा किसने जीता तो सजयन सब्सक्राइब दोस्तों विजेता हमारा भारत है और उप विजेता पाकिस्तान इसी के साथ चलते हैं तेरे नंबर क्यूशन की और का जाए रहा है सुल्तान अफजल सा हाकी कप जिए तो सुल्तान जिहां तो थौमस कप बैडमिंटन पुरुस 2017-18 का खिताव किसने जीता जहां तो 1 капप बैड मिंधन योकि पूरुस खेल है उसने 2017 अटारा में का खिताव किसने जीता तो तुसाई हैंसल दोस्तों विजेता देश हो जाएगा चीन और 2 ऑप बिजेता देश हो जाएगा जा जापान इसी के साथ चलते हैं 15 नंबर क्यूशन की ओर का रहा है उबेर कप बैडमिंटन महिला 2017-18 का खिताब किस देश ने जीता जिता जिसका सही जाएंसर दोस्तों विजेता देश थी जापान और विजेता थाइलेंड इसी के साथ चलते हैं 16 नंबर क्यूशन की ओर का रहा है लेबर कप जी यहां दोस्तों लेबर कप का प्ररांब कब किया गया जिसका सही जाएंसर दोस्तों 2017 में और इसका आयोजन कहां हुआ था तो प्राग जो की चेक गन राज में है और इसको जीता कौन था दोस्तों तो यूरूप जी किस ने जीता तो सही अंसर दोस्तों जीता था भारत ने और आयोजन हुआ था धाका में जीहां तो आयोजन कहां हुआ था तो धाका जीहां दोस्तों यही जो बंगाल में पढ़ता है धाका और बंगाल की रंदा बंगला देश की रधानिया धाका और जीता किसने तो भारत और हारा कौन था जिहांस तो यानि कि उप विजेता कौन था तो मलेसिया इसी के साथ चलते हैं 18 नमर क्यूशन की ओर कहा रहा है डेवीस कप जिहांस तो डेवीस कप 2017 का खिताव किस देश ने जीता तो सही अंसर दोस्तो जीतने वाला देश था फ्रांस और उप विजेता या जीता जिसका सही अंसर दोस्तो अफगानिस्तान जीतने वाला देश था अफगानिस्तान और उप विजेता जो हारा तो वह पाकिस्तान था इसके साथ चलते हैं 20 नमबर क्यूशन की ओर का रहा प्रो कवड़ी जैस तो प्रो कवड़ी गोरा सत्रह का खिताव किस ने जीता जीता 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 मैहिलाब भीश्वकप 2017 कुछप खिताव की दैस ने जीता? जी हां दोस्तों मरीला विश्वुक का 270 ख कहा जा रहा है संतोष ट्रोफी संतोष ट्रोफी 2018 का खिताब किस ने जीता जिसका सही अंसर है दोस्तोष बीजेता टीम थी केरल और उपवेटा टीम थी पश्यमंगा तो यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और जिन लोग ने अभी तक हमारे चैनल जीके की दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को दवारा नहीं भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा ही हर दिन नए नए वीडियो लाता रहता हूं तो दोस्तो अगर आप को कोई सुझना है सुझाब देनी है तो आप हमारे कमेंट बाक में जाकर कमेंट कर सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तो